Welcome back दोस्तों, The Delta Trading channel पे आपका स्वागत है। ये Delta Exchange सीरीज का चौथा एपिसोड है। इसके अंदर आज हम बात करेंगे मूव कॉन्ट्रैक्ट के बारे में कि मूव कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, ये कैसे बनता है और किस तरह मूव कॉन्ट्रैक्ट को बाय या सेल करके अपना प्रॉफिट कर सकते हैं और किन कंडीशन में हमारे को लॉस हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, what is the directional trade? सबसे पहले हम इसको सीखने की कोशिश करते हैं। जब हम कोई सिंगल ट्रेड लेते हैं जिसका किसी और ट्रेड के साथ कोई रिलेशन नहीं होता, उसे डायरेक्शनल ट्रेड कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए बिटकॉइन का करंट प्राइस अभी बीस हज़ार है और हम बीस हज़ार की स्ट्राइक की कॉल या पुट को बाय या सेल करते हैं तो उस उसे डायरेक्शनल ट्रेड कहते हैं। अगर हमने कॉल बाय की है तो बिटकॉइन का प्राइस ऊपर जाएगा तो हमें प्रॉफिट होगा। ऐसे ही अगर हमने कॉल शॉर्ट की है तब बिटकॉइन का प्राइस नीचे जाएगा तब हमें प्रॉफिट होगा। इसे नेकेड ट्रेड भी कहते हैं, जहां हमारा स्टॉप लॉस नहीं होता। उस केस में हमें सबसे ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आप अगर डायरेक्शनल ट्रेड लेते हैं तो आप उसके अंदर अपना स्टॉप लॉस ज़रूर लगाएं। तो चलिए इसे हम एक बार अपने Delta Exchange के प्लेटफॉर्म पे जाके देख लेते हैं किस तरह बनती है। दोस्तों, ये हमारा Delta Exchange का प्लेटफॉर्म है। आप यहाँ पे अगर ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे हमारे बिटकॉइन की और इथेरियम की ऑप्शन चेंज ओपन होकर आ जाती है। आप यहाँ से बिटकॉइन इथेरियम में स्विच कर सकते हैं चेंज में, आपको जिसमें ट्रेड सूटेबल लगता है आप उसमें ले सकते हैं। अभी हम बिटकॉइन का एग्जाम्पल ले रहे हैं तो हम बिटकॉइन के ऑप्शन चेंज को ओपन करते हैं। यहाँ पे हमारे पे ये ऑर्डर विंडो ओपन होकर आ जाती है, हमें बाय करना है या सेल करना है, ठीक है। अब हम यहाँ पे किसी भी कॉल या पुट को बाय या सेल कर सकते हैं। तो सपोज that अभी मार्केट चल रही है हमारी बाईस हज़ार नौ सौ सतहत्तर पे, अगर हम तेईस हज़ार की कॉल को बाय करते हैं यहाँ से तो हमारे को प्रीमियम देना पड़ रहा है पचपन रुपये, ठीक है। अभी हमने तेईस हज़ार की कॉल को अगर हम बाय कर रहे हैं तो हमारे को जो प्रीमियम देना पड़ रहा है वो अराउंड हमारे को फिफ्टी फाइव रुपीज़ का प्रीमियम पे करना पड़ रहा है। इसका मतलब यह है कि अगर मार्केट तेईस हज़ार, जो कि मार्केट अभी बाईस हज़ार नौ सौ सतहत्तर चल रही है, अगर मार्केट तेईस हज़ार से ऊपर जाती है तभी हमारे को प्रॉफिट होगा। अदरवाइज ये एक्सपायरी तक अगर तेईस हज़ार से ऊपर नहीं जाएगी तो हमारा जो प्रॉफिट होगा वो हमारा जो लॉस होगा तो ये पचपन रुपये है, मैक्सिमम लॉस यही हो सकता है, ठीक है। इसी केस में अगर हम इसको सेल करते हैं, अगर हम इसको सेम केस में सेल करते हैं तो सेल की कंडीशन हमारा क्या होगा कि हमने जो प्रीमियम कलेक्ट कर रहे हैं वो आ रहा है अभी अड़तालीस का, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, हमारा जो मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है वो अड़तालीस होगा। मतलब कि अब मार्केट अभी बाईस हज़ार नौ सौ बहत्तर पे, अब मार्केट नीचे जाएगी तब हमें प्रॉफिट होगा, ठीक है। देखिए अगर हम बाय करते हैं तो हमें मार्केट को ऊपर चाहिए होता है उस रेंज से जिस स्ट्राइक प्राइस को हम बाय कर रहे हैं। अभी देखिए हम यहाँ पे तेईस हज़ार की स्ट्राइक प्राइस को बाय कर रहे थे तो तेईस हज़ार से बाय कंडीशन पे देखिए मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ आपको, अगर हम बाय कर रहे हैं तो उसका ऊपर जाएगा तब हमें प्रॉफिट होगा, अगर हम सेल कर रहे हैं तो उसका जो मार्केट प्राइस है वो नीचे जाएगा तब हमें प्रॉफिट होगा, ठीक है। दोनों का आप बिल्कुल डिफरेंट है। आप सोच सकते हैं बाइंग में ऊपर जाने में प्रॉफिट होता है, सेलिंग में नीचे जाने में प्रॉफिट होता है। तो इसके अंदर जो मैक्सिमम लॉस जो मैंने आपको बताया था एसएल के, अगर ये यहाँ से बाइंग में जब हम करते हैं तो हमारा मैक्सिमम लॉस वही होता है जितने में हम उसे बाय करते हैं। लेकिन सेलिंग के अंदर ऐसा नहीं होता है। सेलिंग में क्या होता है, हमारा जो मैक्सिमम प्रॉफिट होता है वो ये प्रीमियम होता है और मैक्सिमम लॉस जो होता है वो अनडिफाइंड होता है दोस्तों, वो अनडिफाइंड होता है और उसको हम डिफाइन करने के लिए अपना एसएल लगाते हैं। तो देखिए मेरे पास ऐसी एक डायरेक्शनल ट्रेड है, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ।
देखिए दोस्तों, अगर आप नीचे आएंगे, मैंने ये मॉर्निंग में ट्रेड ली हुई थी तेईस हज़ार दो सौ को, मैं तेईस हज़ार दो सौ की जो कॉल थी मैंने उसे शॉर्ट किया हुआ था छब्बीस के प्राइस पे, जिसका प्राइस अभी चल रहा है मार्क प्राइस 5.3 रुपीज़ का, ठीक है। इसमें क्या है, ये पूरी डायरेक्शनल ट्रेड थी, अगर मैंने सेल की हुई है तो जाहिर सी बात है जब मार्केट तेईस हज़ार दो सौ से नीचे रहेगी तो मुझे प्रॉफिट होगा, अगर तेईस हज़ार दो सौ से ऊपर जाएगी तो मुझे लॉस होगा। तो और अब अभी मार्केट बाईस हज़ार नौ सौ बासठ है, मतलब अभी मार्केट तेईस हज़ार दो सौ से नीचे है। अगर तेईस हज़ार दो सौ से नीचे है तो मुझे ये इसमें देखिए प्रॉफिट भी हो रहा है, अभी फिफ्टी वन डॉलर का प्रॉफिट हो रहा है। ऐसे मेरा जो मैक्सिमम प्रॉफिट होगा वो सिर्फ इतना है, मतलब मेरी जो क्वांटिटी है टू पॉइंट सिक्स है, आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे इससे तो मैक्सिमम प्रॉफिट निकल के आ जाता है, ठीक है। अब इस केस में क्या है कि एसएल लगाने का यूज़ क्या होता है, आप यहाँ से मैंने इसमें एसएल लगा रखा है, ट्रेल एसएल है ये आठ का। अगर आप इसको ढंग से चेक करते हैं तो ये कंडीशन ऑर्डर में जाता है। मैं पहले आपको यहीं से बता देता हूँ कि आप इसमें एसएल लगा सकते हैं और एसएल आपको यहाँ से इसमें लगा सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका एसएल आता है, ये आप मार्केट प्राइस पे एसएल लगा सकते हैं, लिमिट पे लगा, लगा सकते हैं और ट्रायल पे लगा सकते हैं। और एसएल कैसे लगता है ये मैं आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा, लेकिन नॉर्मल फॉर्मूला है कि मैंने इसमें एसएल लगा रखा है और इसमें मैंने ट्रायल एसएल लगाया सिक्स का, जिसकी वजह से मेरा एक कंडीशन ऑर्डर यहाँ पे क्रिएट हुआ है, जिसमें मेरा एसएल शो कर रहा है यहाँ पे एट पॉइंट वन का, और अभी मार्केट चल रही है फोर पॉइंट सिक्स पे, मतलब एट पॉइंट वन पे जैसे ही ये मार्केट प्राइस ट्रिगर होगा मेरा एसएल हिट हो जाएगा। आप इसी तरह अब मैंने इसको एसएल लगा दिया तो इसका मतलब जो मेरी ट्रेड तो डायरेक्शनल है, अगर वो मेरे फेवर में रहती है तो मुझे प्रॉफिट होगा, अगर मेरे फेवर में नहीं होगी तो मुझे लॉस देगी, लेकिन जो मेरा लॉस होगा वो लिमिटेड होगा। अभी तो ये प्रॉफिट मेरे को देगी कि मैंने छब्बीस पे एंट्री करी थी और मेरा एसएल आठ पे है, तो नॉर्मली मेरे को प्रॉफिट ही हो रहा है, मैं बाइंग सस्ते में कर रहा हूँ। लेकिन ऐसे ही अगर मेरा एसएल यहाँ पे चालीस होता और मैंने छब्बीस पे एंट्री करी है तो मेरा जो लॉस होता वो चौदह पॉइंट का लॉस होता। I hope आप समझ गए होंगे कि आप डायरेक्शनल ट्रेड किसे कहते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट अपने स्टेप पे बढ़ते हैं कि नॉन डायरेक्शनल ट्रेड किसे कहते हैं। दोस्तों अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि what is the non directional trade, कि नॉन डायरेक्शनल ट्रेड किसे कहते हैं, ठीक है। नॉन डायरेक्शनल ट्रेड उसे कहते हैं जिसमें एक से ज़्यादा ट्रेड हो और वो सभी एक दूसरे से रिलेटेड हो, ठीक है, एक दूसरे के साथ जिनका रिलेशन हो, और ये ज़्यादातर शॉर्ट सेलिंग में बनती हैं। आप बाइंग में इसको नहीं बना सकते, मोस्टली ये शॉर्ट सेलिंग में आपको बनती दिखाई देंगी, जहां हम एक से ज़्यादा ट्रेड सेल करते हैं और एक रेंज निकालती है मार्केट की। अगर मार्केट उस रेंज में रहती है तो हमें प्रॉफिट होता है और अगर मार्केट रेंज से बाहर जाती है तब हमें लॉस होता है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए बिटकॉइन का प्राइस बीस हज़ार है और हमें लगता है कि बिटकॉइन बीस हज़ार पाँच सौ से ऊपर नहीं जा सकता, ऐसे ही नीचे की साइड बिटकॉइन उन्नीस हज़ार पाँच सौ से नीचे नहीं जा सकता, तब हम बीस हज़ार पाँच सौ की स्ट्राइक की कॉल को सेल करते हैं और साथ में उन्नीस हज़ार पाँच सौ की स्ट्राइक को, उन्नीस हज़ार पाँच सौ की पुट की स्ट्राइक को भी सेल करते हैं। इस केस में हमने बिटकॉइन की एक रेंज निकाल दी उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बीस हज़ार पाँच सौ। अगर बिटकॉइन का प्राइस एक्सपायरी तक इसके बीच में रहता है तब हमें लॉस नहीं होगा। तो चलिए इसको एक बार हम अपने Delta Exchange के प्लेटफॉर्म पे चलते हैं, वहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं कि ये किस तरह मेरे को पता चलेगी। देखिए दोस्तों ये हमारा Delta Exchange प्लेटफॉर्म है, इसके अंदर हम देख सकते हैं। पहले हम यहाँ पे डिसाइड कर लेते हैं, सपोज that आज का तो एक्सपायरी हो गई है, मैं कल की एक्सपायरी ले लेता हूँ फर्स्ट ऑफ फरवरी की। यहाँ पे हम एक रेंज निकाल सकते हैं, उस रेंज के अकॉर्डिंग हम वर्क कर सकते हैं। जैसे कि अभी हमने यहाँ पे चेक कर सकते हैं, अभी जो हमारा बीटीसी का करंट जो प्राइस चल रहा है वो around twenty two thousand nine hundred forty five rupees का चल रहा है। अब मान लीजिए हमें लगता है जो मार्केट जो है वो तेईस हज़ार पाँच सौ से नीचे रहेगी, ठीक है, और यहाँ मानते हैं हम बाईस हज़ार पाँच सौ से ऊपर रहेगी। तो हमने क्या करा, पाँच सौ पॉइंट यहाँ पे और पाँच सौ पॉइंट यहाँ पे, हमने एक रेंज निकाली, मार्केट अभी सेंटर में है, ठीक है, तेईस हज़ार के पास सेंटर में है, तेईस हज़ार से पाँच सौ पॉइंट और तेईस हज़ार पाँच सौ, एक बार हमने हज़ार पॉइंट की एक रेंज निकाल दी, मार्केट अभी सेंटर में है। अब इस रेंज में हम यहाँ से, हमारा मानना यह है कि कल जो मार्केट बंद होएगी, कल जो मार्केट शाम को ट्रेड कर रही होगी, बंद होगी एक्सपायरी पे साढ़े पाँच बजे, वो इस रेंज में बंद होने के चांस हैं कि मार्केट को बाईस हज़ार पाँच सौ से तेईस हज़ार पाँच सौ के बीच में बंद हो सकते हैं। उस केस में हम क्या करेंगे कि हम यहाँ से बाईस हज़ार पाँच सौ को सेल कर सकते हैं, जिसका प्रीमियम है अभी पिचहत्तर, और यहाँ से अगर हम तेईस हज़ार पाँच सौ को सोल सेल करेंगे तो उसका प्रीमियम है बावन। तो अगर मार्केट इस बीच में रहती है तो हमें बिल्कुल भी लॉस नहीं होगा। एक बार देखिए, मैं आपको इसको बीटीसी के चार्ट पे जाके समझा देता हूँ। दोस्तों, हमारा बीटीसी का चार्ट है। अब सपोज हमें ऐसा लगता है कि अगले चौबीस घंटे में जो मार्केट है वो एक रेंज में रहने वाली है। हम देख लेते हैं कि तेईस हज़ार पाँच सौ यहाँ पे है, क्योंकि इसने अभी काफ़ी टाइम से तोड़ा नहीं है, और बाईस हज़ार पाँच सौ हमारा ये रहा यहाँ पे है, ठीक है। अगर हम ये मानते हैं कि हमारी मार्केट जो है इस रेंज में वर्क करेगी, अगले चौबीस घंटे तक यहीं पे घूमेगी, तब हम इस केस में दो स्ट्राइक को एक साथ सेल कर सकते हैं, जिसमें हमारे को क्या करना होगा, तेईस हज़ार पाँच सौ की कॉल को सेल करना होगा, ठीक है, ऊपर से, और नीचे से हमें बाईस हज़ार पाँच सौ की पुट को सेल करना होगा। ऐसे जब हम बाई बाईस हज़ार तेईस हज़ार पाँच सौ की कॉल को बाईस हज़ार पाँच सौ की पुट को सेल करते हैं, अगर मार्केट यहाँ से ऊपर नीचे यहीं पे इस रेंज में ही रहती है तो हमारे को जो प्रॉफिट होगा वो कॉल में भी होगा और पुट में भी होगा। और एक तरह से ये क्या होगा कि नॉन डायरेक्शनल ट्रेड हो जाएगी। अब इसमें नॉन डायरेक्शनल ट्रेड क्या है कि हमारे को अगर मार्केट इस रेंज में डायरेक्शनल चलती रहती है, इस रेंज में मूव करती रहती है और ऊपर या नीचे कहीं पे भी नहीं तोड़ रही है, तो हमारे को मैक्सिमम हमारा प्रॉफिट होता है, ठीक है, उसको हम नॉन डायरेक्शनल ट्रेड कहते हैं। ऐसी अगर आप Delta Exchange प्लेटफॉर्म में देखेंगे तो हमारे को कितना प्रॉफिट मैक्सिमम होता है वो हम उसके प्रीमियम से निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि अगर हम तेईस पाँच सौ को शॉर्ट मारते हैं सेवेंटी सेवन के रुपीज़ पे, और सॉरी बाईस पाँच सौ को सेवेंटी सेवन के रुपीज़ पे शॉर्ट मार रहे हैं और फिफ्टी रुपीज़ पे हम यहाँ पे तेईस पाँच सौ को शॉर्ट मार रहे हैं, तो अगर हम इन दोनों को प्लस करते हैं तो अराउंड वो वन ट्वेंटी सेवन बैठता है। तो हमारा अगर मार्केट तेईस बाईस पाँच सौ से लेकर तेईस पाँच सौ के बीच में ही रहती है और नॉन डायरेक्शनल ट्रेड हम ये बना रहे हैं, तो हमारे को जो मैक्सिमम प्रॉफिट होगा वो वन ट्वेंटी सेवन का हो सकता है। अब नॉन डायरेक्शनल ट्रेड का एक और बेनिफिट होता है, अगर हम ट्रेड ले रहे हैं नॉन डायरेक्शनल ट्रेड यहाँ पे इसके बेस पे इन दोनों स्ट्राइक पे, और हम यहाँ पे अपना एसएल लगाते हैं, तो I hope हमारा जो एसएल होगा वो इस प्रीमियम से ज़्यादा नहीं होगा, जितने का हमने सेल किया उससे ज़्यादा का एसएल नहीं हो सकता है। अब इस केस में क्या होता है, मान लो हमारा जो एसएल होगा वहाँ पे वन फिफ्टी का है, अगर ये वन फिफ्टी को टच करता है I hope तो ये भी फिफ्टी से ट्वेंटी फाइव तो आ ही जाएगा। अब मान लीजिए ये आज ना टच करके कल टच कर देता है और तुम्हारा एसएल इस, इस ऊपर वाली कॉल में आपका एसएल हिट हो जाता है, तो आपका जो लॉस होगा वो 75 पॉइंट का होगा टोटल कॉल में, बट वो पुट से आपका 50 पॉइंट रिकवर भी हो जाएगा, तो आपका जो ओवरऑल लॉस होगा वो ओनली आपका 25 पॉइंट का ही होगा। तो नॉन डायरेक्शनल ट्रेड का अलग ही अपना बेनिफिट होता है कि उसके अंदर आपको एक रेंज मिल जाती है और साथ में आप अपने लॉस को भी मिनिमाइज कर सकते हैं और आपका प्रॉफिट इसमें मैक्सिमाइज होता है। तो चलिए अब हम वीडियो के अपने नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ते हैं। तो हम समझने की कोशिश करेंगे कि स्ट्रेडल क्या होता है।
स्ट्रेडल बनाने के लिए हमें दो ट्रेड लेनी होती हैं। इसके लिए हमें एट द मनी स्ट्राइक को बाय या सेल करना होता है। अगर हम बाय करते हैं तो इसे लॉन्ग स्ट्रेडल कहते हैं और अगर हम सेल करते हैं तो उसे शॉर्ट स्ट्रेडल कहते हैं। लॉन्ग स्ट्रेडल में मार्केट को रेंज से बाहर जाना होगा तभी हमें प्रॉफिट होगा और शॉर्ट स्ट्रेडल में मार्केट को उस रेंज में रहना होगा तब हमें प्रॉफिट होगा। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं बिटकॉइन का प्राइस बीस हज़ार है, तब एट द मनी स्ट्राइक हुई बीस हज़ार, मतलब हमें बीस हज़ार की कॉल और पुट दोनों में ट्रेड करनी होगी। तो चलिए अब हम इसको एक बार Delta Exchange के प्लेटफॉर्म पे समझने की कोशिश करते हैं कि स्ट्रेडल हम कैसे बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, एट द मनी स्ट्राइक हमारी होती है बाईस हज़ार नौ सौ, क्योंकि बाईस हज़ार नौ सौ उनतीस के आसपास मार्केट चल रही है तो उसके आसपास की जो भी प्राइस स्ट्राइक प्राइस होगी उसको हम एट द मनी कहते हैं। और स्ट्रेडल बनाने के लिए हमें बाईस हज़ार नौ सौ की पुट और कॉल को दोनों को शॉर्ट करना पड़ेगा। अगर हम शॉर्ट स्ट्रेडल बनाते हैं, अगर हम लॉन्ग स्ट्रेडल बनाएंगे तो दोनों को हमें बाय करना होगा। ठीक है, तो चलिए इसका चार्ट कैसा बनता है मैं आपको एक बार स्टडी बिल्डर पे चल के आपको समझा देता हूँ, ताकि आपको एक डीपली नॉलेज आपको इसमें पता चल जाएगी कि आपका ये जो चार्ट होगा आपका कैसा बनेगा। देखिए दोस्तों, ये हमारे स्टडी स्ट्रेटजी बिल्डर है Delta Exchange जो हमें प्रोवाइड करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारी ऑप्शन चेंज आ गई है। यहाँ पे एक्सपायरी होती है, वन डे की एक्सपायरी आज की है, टू डे की मतलब ये कल की है, ये फ्राइडे की है, ये नेक्स्ट फ्राइडे की है। ऐसी ये वीकली और मंथली आपके चलती है। ठीक है, आप यहाँ से एक्सपायरी चॉइस कर सकते हैं। अभी हमें कल की एक्सपायरी चॉइस कर रहे हैं क्योंकि आज की एक्सपायरी में तो प्रीमियम कुछ बचा ही नहीं है। हम कल की एक्सपायरी चॉइस करते हैं, उसके बेस पे हम देखते हैं हमारा जो स्ट्रेडल बनता है वो बाईस हज़ार नौ सौ का हमारा स्ट्रेडल बन रहा था। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, हमें बाईस हज़ार नौ सौ को सेल करना है और बाईस हज़ार नौ सौ को ही हमें बाय करना है। तो हम स्ट्रेटजी बिल्डर में इसको ऐसे चेक कर सकते हैं पहले ही सेल और बाय करके कि हमारे जो स्ट्रेडल बनता है वो कैसा होता है। देखिए बाईस हज़ार नौ सौ पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम इसको सेल कर देते हैं, ऐड हो जाएगा ये। ऐसे हम यहाँ से इसको सेल कर देते हैं और ये यहाँ पे ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आ जाएगा पेपर ट्रेड पे हम इसको ले लेते हैं यहाँ पे क्लिक करके, और जैसे पेपर ट्रेड पे लेते हैं मैं यहाँ से रियल अकाउंट हटा देता हूँ क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे एक ट्रेड चल रही है वो इसलिए रियल अकाउंट में मेरे को यहाँ से शो कर रही है। अभी हम सिर्फ पेपर ट्रेड पे ध्यान कर रहे हैं हमारे को कि स्ट्रेडल कैसे बनाना है वो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे आप पे ऑफ चार्ट का ऑप्शन आता है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको एक स्ट्रेडल का अनुमान हो जाएगा कि स्ट्रेडल बनता कैसा है। देखिए दोस्तों, ये स्ट्रेडल होता है और ये स्ट्रेडल बनता है कि हमने क्या करा है, अभी मार्केट जो हमारी चल रही है वो बाईस हज़ार नौ सौ के आसपास चल रही है। तो बाईस हज़ार नौ सौ पे हमारे को मैक्सिमम प्रॉफिट है। यहाँ पे हमारा जो प्रॉफिट है वो मैक्सिमम प्रॉफिट हमारे को बाईस हज़ार नौ सौ के पास में यहाँ पे आपको मिल रहा है। ठीक है, और जो कि यहाँ पे लिखा भी है कि 448 का मैक्सिमम प्रॉफिट है, मैक्सिमम लॉस आपका अनडिफाइंड है। मतलब अगर मार्केट एक रेंज निकालती है, रेंज देखिए कहाँ से निकाल दी उसने, बाईस हज़ार चार सौ बावन से लेकर तेईस हज़ार तीन सौ अड़तालीस तक। मतलब अगर मार्केट इस रेंज में रहती है, अगर मार्केट इस रेंज में रहती है तब हमारे को लॉस नहीं देगा, हमारे को मैक्सिमम प्रॉफिट देगा। अगर मार्केट तेईस हज़ार पे ही आके बंद हो जाती है, सॉरी बाईस हज़ार नौ सौ पे आके मार्केट बंद हो जाती है तो हमारे को मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। और ये बाईस हज़ार नौ सौ का जो स्ट्राइक हमने सेल करी है, अगर उसी स्ट्राइक पे जाके मार्केट बंद होती है तब हमें चार सौ अड़तालीस का प्रॉफिट हो सकता है। अदरवाइज हमारा प्रॉफिट अगर इस रेंज में कहीं बंद होती है तो हमारा जो प्रॉफिट होता है वो डिफाइन होता है कि इस रेंज से कितने दूर मार्केट बंद हो रही है। अगर यहाँ से मार्केट तेईस हज़ार पे बंद होती है तो हमारा जो प्रॉफिट होगा माइनस हो जाएगा सौ पॉइंट इसमें से, मतलब तीन सौ हो सकता है। ऐसी अगर मार्केट यहाँ से तेईस हज़ार से और ऊपर दूर होगी तो जितना पॉइंट यहाँ से ऊपर दूर होगी उतना हमारा इसमें से माइनस होता रहेगा। अगर मार्केट इस रेंज को तोड़ के बाहर चली जाती है और उसके बाद अगर मार्केट बंद होती है तो हमारा उसमें लॉस बुक होगा, वो हमारा जो माइनस में चला जाएगी हमारी ट्रेड और उसमें हमारे को प्रॉफिट कुछ होगा नहीं, हमारे को सिर्फ लॉस ही बुक करना पड़ेगा उस केस में। ठीक है दोस्तों, इसमें हमने हमने देखा यहाँ पे कि हमारा जो चार्ट होता है स्ट्रेडल का कुछ इस टाइप से बनता है। आप अगर सेम स्ट्राइक को बाय और सेल करते हैं तो सेम स्ट्राइक का चार्ट कुछ ऐसा बनता है। आप इसमें यहाँ पे एक हैजिंग भी बाय कर सकते हो, अगर आप चार्ज चाहते हैं आप इसमें हैजिंग बाय कर सकते हैं, और जिससे क्या होगा कि आपका जो लिमिटेड लॉस हो जाएगा। मैं आपको ये करके दिखाता हूँ। अभी ये कुछ इस टाइप में आ रहा है, अनलिमिटेड लॉस दे रहा है, यहाँ पे ये लिमिटेड हो जाएगा। ये कैसे होगा देखिए, उसके लिए हमें सबसे पहले देखना होगा कि हमारी रेंज क्या है। देखिए हमारे से यहाँ से रेंज निकलते आ रही है बाईस हज़ार चार सौ बावन और तेईस हज़ार तीन सौ अड़तालीस, मतलब इसके स्ट्राइक प्राइस के हमारे को कोई रेंज निकाल लेता है। अब यहाँ से हम ले लेते हैं कि बाईस हज़ार चार सौ यहाँ से उठा लेते हैं और यहाँ से हम उठा लेते हैं तेईस हज़ार चार सौ। अगर हम इसको बाइंग कर लेते हैं यहाँ से कॉल यहाँ से पुट में, तो हमारे को क्या होगा कि हमारी जो लॉस होगा वो मिनिमम हो जाएगा, जो कि अभी अनलिमिटेड है ये फिर मिनिमम हो जाएगा। देखिए हम इसको भी करके देख लेते हैं एक बार। अगर यहाँ से ऑप्शन चेंज में जाके अब हम यहाँ पे देखते हैं बाईस हज़ार चार सौ का हम, सॉरी पहले हम यहाँ को सेकेंडरी सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे हम बाईस हज़ार चार सौ को बाय कर लेते हैं और सेम हम यहाँ पे तेईस हज़ार चार सौ को बाय कर लेते हैं। जैसे ही आप तेईस हज़ार चार सौ को बाय करके पेपर ट्रेड में ऐड करते हैं तो यहाँ पे अगर आप चार्ट पे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो चार्ट होगा वो कुछ इस टाइप से बन गया कि आप मार्केट यहाँ से कितना भी ऊपर जाएगी इस रेंज पे तेईस हज़ार दो सौ से ऊपर कितना भी जाएगी आपका जो लॉस होगा वो फिक्स हो गया। आपका लॉस है कि दो सौ तीन रुपये का लॉस हो सकता है, वो मैक्सिमम आपका लॉस होगा। इधर भी ऐसी एक रेंज के बाद अगर मार्केट तोड़ती है तो आपका लॉस फिक्स हो जाएगा। लेकिन अगर इस रेंज में अगर मार्केट आपकी रहती है तो आपका जो प्रॉफिट होगा वो घट के अब दो सौ सत्तानवे हो गया। पहले ये चार सौ अड़तालीस था, अब दो सौ सत्तानवे हो गया। मैं आपको बताता हूँ ये कैसे कम हो गया। दोस्तों अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे पहले चार सौ अड़तालीस था, उसमें से जो ये दो सौ सत्तानवे आया है तो उसका जो प्रीमियम आपका माइनस हुआ है यहाँ से वो करीबन आपका हुआ है दोस्तों वन फिफ्टी वन पॉइंट का। वन फिफ्टी वन पॉइंट आपके इसमें बाइंग में गया हैजिंग में। आपने क्या करा, जो हैजिंग बाय करी है उसमें इतने पॉइंट आपने उनको पे कर दिए, तो ये पे करने के बाद आपके चार सौ अड़तालीस में से ये आपका बचता है। अब हैजिंग पे करने से अगर आप ये सोच रहे हो कि आपका प्रॉफिट कम हुआ है तो, तो ये गलत है। आपने एक्चुअली हैजिंग इसलिए पे किया जो आपका अनलिमिटेड लॉस था वो आपने अपने फिक्स कर दिया है कि आपको प्रॉफिट तो हो सकता है दो सौ सत्तानवे डॉलर का, बट आपको लॉस दो सौ तीन डॉलर से ज़्यादा का नहीं हो सकता। अब चाहे मार्केट आपकी कितना भी ऊपर चली जाए या फिर कितना भी मार्केट आपकी यहाँ से डाउन आ जाए, आपका लॉस जो हो गया वो यहाँ पे बिल्कुल फिक्स हो गया है। ठीक है, और ऐसे ही आपका ब्रेक इवन भी यहाँ से चेंज हो जाता है। ब्रेक इवन इसलिए चेंज होता है, अब यहाँ पे टू नाइन्टी सेवन का प्रीमियम आपका कलेक्ट हुआ है तो आपकी जो स्ट्रेडल है यहाँ से आपने स्ट्रेडल जो बनाया है बाईस नौ सौ से, यहाँ से टू नाइन्टी सेवन पॉइंट ही ऊपर और टू नाइन्टी सेवन पॉइंट ही डाउन में आपको ये सिर्फ आपके फेवर में रहेगा। अगर आप यहाँ से टू नाइन्टी सेवन पॉइंट करते हैं तो ऊपर बनता है आपका तेईस हज़ार एक सौ सत्तानवे और नीचे करेंगे तो बाईस हज़ार छः सौ तीन, ये जो कि इसका ब्रेक इवन यहाँ पे आता है। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि स्ट्रेडल कैसे बनता है और इसमें हम लॉस को कैसे मिनिमाइज कर सकते हैं। तो चलिए अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं।
अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि रेंज क्या होती है और हम इस रेंज को कैसे निकालते हैं, how to get the range. ठीक है, रेंज निकालने का सिंपल फॉर्मूला है, जिस भी स्ट्राइक में आप ट्रेड करना चाहते हो उसका जो भी प्रीमियम चल रहा है उसे कैलकुलेट कर लीजिए, उससे रेंज कहते हैं। अब मान लीजिए कि एग्जांपल के लिए कि बिटकॉइन का प्राइस बीस हज़ार है और बीस हज़ार स्ट्राइक की कॉल का प्राइस ढाई सौ है और पुट का प्राइस भी ढाई सौ है, तब आप बीस हज़ार की कॉल और पुट के प्रीमियम का टोटल कर लीजिए जो कि पाँच सौ होता है। अब यहाँ आपको पाँच सौ पॉइंट की रेंज मिल गई। अगर अब इससे पाँच बीस हज़ार में एक बार प्लस और आ, अब यहाँ आपको 500 पॉइंट की रेंज मिल गई। अब इसे बीस हज़ार में एक बार प्लस कर दीजिए और एक बार माइनस कर दीजिए, तब आपकी रेंज निकल जाएगी जो कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बीस हज़ार पाँच सौ की होगी। अब अगर आप बाय करते हैं तो जब बिटकॉइन का प्राइस इस रेंज को तोड़ेगा तब आपको प्रॉफिट होगा, और अगर आप सेल करते हैं तो बिटकॉइन का प्राइस इस रेंज में रहेगा तब आपको प्रॉफिट होगा। तो चलिए हम एक बार इसको अब Delta Exchange के प्लेटफॉर्म में चल के समझते हैं। ये दोस्तों हम आ गए अपने Delta Exchange के प्लेटफॉर्म पे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेकंड डे की एक्सपायरी को हम चॉइस कर लेते हैं। अब मानते हैं हम बाईस मार्केट अभी बाईस हज़ार नौ सौ के आसपास ही है। अगर हम इसको बाय करते हैं, ठीक है, अगर हम इसको बाय करते हैं तो जैसे कि हमने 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 अपनी स्ट्रेटजी में देखा था कि अगर हम इसको बाय करते हैं तो मार्केट एक रेंज निकाल देती है, जो कि ये रेंज यहाँ पे है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, एक आपकी रेंज निकाल दी है। अब इस रेंज के अगर मार्केट बाहर जाती है तभी आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है। और वो रेंज यहाँ पे कहीं है, अगर आप बाय करते हो तो मार्केट जब इस रेंज को तोड़ती है तब आपको जो प्रॉफिट होगा वो अनलिमिटेड होता है। देखिए आप यहाँ पे प्रॉफिट आपका अनलिमिटेड हो गया, लॉस आपका फिक्स हो गया कि चार सौ छियासठ का आपका लॉस हो सकता है, और लॉस आपको जब भी होगा जब मार्केट इस रेंज में रहती है, ठीक है। अब ये रेंज कैसे कैलकुलेट की जाती है तो वो मैं आपको बता देता हूँ कि रेंज कैलकुलेट करने के लिए आप सिंपल देख लिया, आपने जिस भी स्ट्राइक में आपने जितने प्राइस पे वो बाय करी, आप यहाँ पे देख सकते हैं बाईस नौ सौ को आपने दो सौ नौ रुपये में बाय किया है और बाईस दो सौ की कॉल को आपने दो सौ सत्तावन में बाय किया है। अगर आप इसको टोटल करेंगे तो ये आपका हो जाता है चार सौ छियासठ पॉइंट का। अब चार सौ छियासठ अगर आप इसमें बाईस हज़ार नौ सौ में एक बार प्लस कर देंगे और एक बार अगर आप इसे माइनस कर देंगे चार सौ छियासठ यहाँ पे, तो आपकी वो रेंज निकल आएगी। अगर आप प्लस करते हैं तो I hope आपको यहाँ पे निकल आएगा दोस्तों तेईस हज़ार तीन सौ छियासठ, जो कि ये होता है। अगर आप माइनस करते हैं तब आपका निकल के आ जाएगा दोस्तों रिजल्ट बाईस हज़ार तीन सौ बाईस हज़ार चार सौ चौंतीस, जो कि ये होता है। तो इस तरह आप, आप मैनुअल भी रेंज निकाल सकते हैं। और ऐसे ही अगर आप बाइंग करते हैं तो आपको इसको रेंज को तोड़ के मार्केट से बाहर जाना होगा तभी आपको प्रॉफिट होगा। अगर आप ऐसी सेल करते हैं तब उस सिनेरियो में हम देख लेते हैं एक बार क्या कंडीशन बनती है। देखिए दोस्तों सेल करते हैं तो सिंपल फॉर्मूला है, हम पहले इसको सेल कर लेते हैं, हम यहाँ से रिवर्स कर देते हैं तो ये सेल में चली जाएगी ऑटोमेटिकली, नहीं तो मैं आपको दोबारा एक बार बना के दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे हम आते हैं, सेकंड डे पे क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ से बाईस नौ सौ को सेल करते हैं यहाँ से दोनों को, और सेल करने के बाद इसको पेपर ट्रेड में ऐड कर लेते हैं और हम अपने चार्ट को देखते हैं। देखिए दोस्तों अब सेल में भी हमारे को सेम रेंज मिल गई है एक।
देखिए दोस्तों, यहाँ पे भी हमें सेम रेंज मिली है। अगर इस रेंज को डिसाइड करेंगे कैसे मिली तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने बाईस हज़ार नौ सौ के पुट को बेचा है दो सौ रुपये में और कॉल को हमने बेचा है दो सौ अड़तीस रुपये में। हमारी जो टोटल रेंट रेंज निकली है वो है चार सौ अड़तीस पॉइंट। अब चार सौ अड़तीस को एक बार बाईस नौ सौ में प्लस कर दो और एक बार आपको चार सौ अड़तीस बाईस नौ सौ में माइनस कर दो। अगर आप माइनस करते हैं तो आपका रिजल्ट निकल के आ जाएगा बाईस हज़ार चार सौ बासठ। अगर आप प्लस करते हैं तो आपका रिजल्ट निकल के आ जाएगा तेईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। अब अब मार्केट को तेईस हज़ार तीन सौ अड़तीस और बाईस हज़ार चार सौ बासठ के अंदर रहती है तब आपको प्रॉफिट होगा और मैक्सिमम प्रॉफिट आपका डिफाइन है चार सौ अड़तीस, जो कि मिडल में होगा आपको। अगर मार्केट बाईस हज़ार नौ सौ पे ही आके बंद होती है तब आपका मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। अगर मार्केट इस रेंज से बाहर जाती है तब आपका अनलिमिटेड लॉस होगा। देखो बाइंग में क्या होता है, अनलिमिटेड प्रॉफिट होता है जब रेंज को तोड़ती है, लेकिन सेलिंग में अनलिमिटेड लॉस होता है अगर इसको तोड़ती है। इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा अगर आप कोई भी स्टडल या निकेट कुछ भी लेते हैं आपको एसएल लगाना बहुत ज़रूरी है सेलिंग के अंदर। सेलिंग हो या बाइंग, एसएल आप सभी में लगाइए। I hope अब आप समझ गए होंगे कि स्टडल क्या होता है और इसमें सेलिंग में कब हमें प्रॉफिट होगा, बाइंग में कब प्रॉफिट होगा। तो चलिए अब हम अब अपने नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं कि अगर दोस्तों अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि मूव कॉन्ट्रैक्ट क्या होते हैं Delta Exchange के प्लेटफॉर्म पे। मूव स्टडल को ही कहते हैं जो सेम स्ट्राइक की कॉल और पुट के प्रीमियम को जोड़कर बनती है। अब अगर आप मूव बाय करते हैं तो जितने प्रीमियम में आपने मूव को बाय किया है उससे ज़्यादा मार्केट को मूव करना होगा। अब अब वो ऊपर मूव करे या नीचे, आपको प्रॉफिट तब होगा जब वो आपकी बाय किए हुए प्रीमियम से ज़्यादा मूव कर देती है। और अगर आपने मूव को शॉर्ट करते हैं तो अपने जितने प्रीमियम में उसे शॉर्ट किया है उतने प्रीमियम उस स्ट्राइक से प्लस और माइनस कर दीजिए जिससे स्ट्राइक पे वो बनी है, तब आपको एक रेंज मिल जाएगी और अगर मार्केट उस रेंज में रहती है तो आपको प्रॉफिट होगा। तो चलिए अब इसको एक बार इसको हम Delta Exchange के प्लेटफॉर्म में आपको समझा देता हूँ। दोस्तों ये हमारे Delta Exchange का प्लेटफॉर्म है। इसमें अगर आप यहाँ पे मूव पे क्लिक करते हैं तो आपको मूव के सारे कॉन्टैक्ट यहाँ पे शो करते हैं। तो आपको मैं आपको यहाँ पे क्लियर पहले बता देता हूँ कि आपको जो मूव यहाँ पे मिलती है वो आपको टुडे की मिलती है, आज की आप मूव को मिलेगी आपको, ये आ, कल की मूव मिलेगी, ठीक है, डे वन की मूव मिलती है मतलब कल की मूव मिल जाएगी, और एक आपको वीकली मूव मिलती है, ठीक है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये हमारी वीकली मूव पे वीकली मूव लिखा होता है और बाकी मूव पे डेली मूव लिखा होता है, ठीक है। इसमें हम कैसे पता लग सकते हैं कि कौन सी मूव आज के लिए हमारी कौन सी कल के लिए, तो यहाँ पे क्लियरली देखिए वीकली मूव पे उसकी एक्सपायरी की डेट पड़ी हुई है यहाँ पे, ये बाईस हज़ार पाँच, देखिए मूव कॉन्ट्रैक्ट की जो पहचान है वो एन वी से होती है, ये मूव को शॉर्ट में मूव कहते हैं। अब ये किस कॉइन पे बना हुआ है, किस हमारे आ, हमारे कॉइन पे इंक्रीज है बीटीसी पे एथेरियम पे, तो यहाँ आप यहाँ से इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं बीटीसी पे। देन उसके बाद इसका स्ट्राइक प्राइस लिखा होता है कि कौन सी स्ट्राइक पे बना है, देन उस पर कौन सी डेट इसकी एक्सपायरी है, तो यहाँ पे पता चला है मूव बीटीसी बाईस पाँच सौ की स्ट्राइक पे बना है जो कि तीन फरवरी को एक्सपायर होगा। और यहाँ पे सामने लिखा भी है कि ये वीकली मूव है, मतलब ये फ्राइडे को बना होगा। यहाँ पे वीकली मूव जब भी बनेगी तो आपको फ्राइडे को ही इवनिंग में आपको शो करेगा। ऐसे ही यहाँ पे ये मूव कॉन्ट्रैक्ट बता रहा है, ये कह रहा है कि तेईस तीन सौ है जो कि इकतीस की एक्सपायरी है और आज की डेट भी थर्टी फर्स्ट है, मतलब ये आज एक्सपायरी है आज की।
ऐसे ही ये बाईस दो सौ बनी है, ये भी इकतीस की एक्सपायरी है, सॉरी तेईस दो सौ बनी है, ये भी इकतीस की एक्सपायरी है। मतलब ये जो दो मूव है ये दोनों आज ही एक्सपायर हो जाएंगी। और ये एक बनी है तेईस तीन सौ पे, एक बनी है तेईस दो सौ पे, और एक ये बनी थी तेईस दो सौ पे जो कि एक तारीख है, मतलब ये आज एक्सपायर नहीं होगी, इसकी एक्सपायरी कल है। तो मतलब कि ये दो एक्स कॉन्ट्रैक्ट आपके मूव के एक्सपायर हो जाएंगे आज, और बाकी दो ये होंगे आपके फ्राइडे को, और ये आपके कल हो जाएंगे वेडनेसडे में, ठीक है। ये मतलब कल ये टुमारो को एक्सपायर हो जाएंगे। ऐसी आप इथेरियम में आपको मिलेगी वीकली, डेली और यस्टर, हाँ, वीकली, डेली और कल की ट्रेड भी आपको मिल जाएगी टुमारो की इसके अंदर मूव के अंदर। अब मूव में क्या होता है कि मान लीजिए आपको किसी एक मूव में ट्रेड करना है, आप उस मूव पे क्लिक कीजिए। सपोज आज की तो एक्सपायरी खत्म हो गई, हम कल की एक्सपायरी क्लिक कर देते हैं। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अगर चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक चार्ट ओपन होके आ जाएगा मूव का। सबसे पहले तो यहाँ पे एक चार्ट ओपन होके आ जाएगा मूव का, और आप उसको देख सकते हैं। और आपको मूव अगर चेंज करनी है तो यहाँ से भी आप क्लिक करके यहाँ से सारी मूव को अपने को चेंज भी कर सकते हैं। फिलहाल हम कल की मूव भी देख रहे हैं, अगर हमें एग्जाम्पल हम ले रहे हैं तो जैसे आप मूव पे क्लिक करते हैं तो ये ऑर्डर बुक यहाँ से ओपन होकर आ जाती है और यहाँ से आप ऑर्डर डाल सकते हैं। अगर आप ढंग से देखेंगे तो आप यहाँ पे बाइंग अगर करते हैं तो आपने बेस्ट प्राइस किया अपना, तो यहाँ पे ये 524 के प्रीमियम में बाय हो रही है। मतलब 524 का अगर हम प्रीमियम लेते हैं तो आपको क्या करना होगा, आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं दोस्तों कि अभी जो मार्केट चल रही है वो चल रही है बाईस नौ सौ पे, बट हमारी जो मूव बनी थी वो बनी थी तेईस दो सौ पे। मतलब हम जो बाइंग कर रहे हैं वो 524 पे कर रहे हैं। मतलब तेईस दो सौ में से हम अगर एक बार प्लस कर देते हैं, एक बार आप प्लस कर दीजिए और एक बार आप माइनस कर दीजिए, कितना 524। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको एक रेंज मिल जाएगी बाईस दो सौ से 500 करेंगे तो आपको मिल जाएगी तेईस सात सौ चौबीस की रेंज ऊपर की तरफ, और नीचे की तरफ अगर आप रेंज निकालते हैं तो आपको मिल जाएगी बाईस छः सौ छिहत्तर की रेंज। तो अगर मार्केट बाईस छः सौ छिहत्तर से तेईस सात सौ चौबीस को तोड़ेगी तब आपको इसमें प्रॉफिट होगा अगर आप बाइंग करते हैं। अगर आप ऐसी सेलिंग करते हैं तो मान लीजिए अगर आपने आपने अब आपने इसको सेल किया है और सेल करते टाइम आपका जो प्रीमियम है वो 524 है, तब भी आपकी रेंज यही निकलेगी, बस डिफरेंट ये हो जाएगा। अब मार्केट को इस रेंज में रहना होगा, अगर मार्केट इस रेंज में रहती है तब आपका प्रॉफिट होगा। आई होप दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि मूव कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है और ये कैसे वर्क करता है। और मैं आपको इसलिए बताना चाहूँगा, अगर आप मैनुअल मूव बनाते हैं तो उसके अंदर आपकी इसको फीस जो होती है वो इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से आपने दो ट्रेड लेनी होती है, उसकी दो बार आपको फीस पे करनी होगी। लेकिन अगर आप मूव बनी बनाई यहाँ से आप लेते हैं और उसमें आप ट्रेड करते हैं तो आपको सिर्फ वन टाइम फीस पे करनी होती है, तो आपको एक बार की फीस भी आपको इसमें बच जाती है। तो I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि मूव कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है और ये कैसे वर्क करता है। चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म कर सक करते हैं और आप अब आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे Telegram ग्रुप का चैनल मिल जाएगा, Telegram का लिंक मिल जाएगा। ये हमारे Telegram का चैनल है जिसमें आपको मैं डेली ट्रेड शेयर करता हूँ और इसमें ज्वाइन कर सक ज्वाइन करके आप हमसे जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको डेली हमारी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहेंगी, साथ में आपको हमारे जो भी हम ट्रेड लेते हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। ठीक है दोस्तों, जब आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अपनी अगली वीडियो में। जब तक के लिए धन्यवाद।